Hello everyone, welcome to Engineers Wallah YouTube channel. So आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आए हैं। जैसा कि आप लोगों को पता भी है कि DDA JE की तरफ से कुछ वैकेंसीज आउट हुई है और सिविल में आपके पास बहुत सारी वैकेंसीज है जिसमें आपको काम करने का मौका मिलने वाला है। तो अगर एग्जाम अब आपको सामने दिख रहा है कि टारगेट एग्जाम है और अब अनाउंस भी हो गया है कि हाँ हमारा एग्जाम कब आ सकता है, तो अब आप लोगों की तैयारी जो आपको करनी है, आपको पता होना चाहिए कि स्टेप बाय स्टेप हमें कैसे चलना है, किन सब्जेक्ट्स पर फोकस करना है, क्या इससे पहले जो एग्जाम हुआ था उसमें हमारा सिलेबस में कोई चेंज हुआ है, कोई अपडेट हुआ है। तो आज का ये जो पूरा सेशन रहने वाला है, आप में से जो भी लोग DDA JE exam के लिए टारगेट कर रहे हो, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि आप जब एग्जाम के लिए तैयारी करोगे तो पहले पता होना चाहिए क्या सिलेबस में कोई चेंज तो नहीं है, पहले किस तरीके के क्वेश्चंस आते थे, किन सब्जेक्ट से ज्यादा क्वेश्चंस आते थे। तो आज इस सेशन में हम कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं और हर एक सब्जेक्ट के बारे में जानने वाले हैं कि आपको कितना ध्यान देने की जरूरत है। तो सर आप क्या कहना चाहेंगे कि जो अभी DDA JE की पोस्ट आई है, कैसे फोकस्ड रहना चाहिए, क्या चेंजेस हुए हैं?
जी मैम, इसमें जो DDA JE की नंबर ऑफ वैकेंसीज है काफी ह्यूज है, 236 वैकेंसीज है सिविल की, जिसमें इन लोगों को सिलेबस को पहले देखना होगा। रिसेंट ईयर्स में पेपर जो हुए, जैसे इससे पहले का एनालिसिस का भी एक वीडियो है, इसमें हम एड ऑन करते हुए 2022 का एनालिसिस ऐड कर देते हैं।
बिल्कुल सर,
उनमें स्टूडेंट्स को ये पता चल जाएगा कि किस सब्जेक्ट से थ्योरी पार्ट कितना पढ़ना है, किस सब्जेक्ट से कितना न्यूमेरिकल पार्ट पे फोकस करना है और कहां से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन, किससे मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन आए हैं, ये सारा एनालिसिस आज हम इनको बता देंगे, तो इनके लिए थोड़ा हेल्पफुल रहेगा।
बिल्कुल।
साथ ही साथ मैम एक चीज और ऐड करना चाहूंगा इसमें कि इसमें प्रीवियस जब भी सिलेबस निकला था ना, तो वो था डिप्लोमा वालों को देखने देख के, उसके बाद रिसेंट जो लास्ट था एग्जाम उसके अंदर डिग्री वालों को भी अलाउ कर दिया गया, जिससे क्या है इस बार सिलेबस में कुछ अपडेशन भी हुआ, कुछ नए सब्जेक्ट भी ऐड हुए हैं, तो उनको कैसे टारगेट करना हम उनके बारे में भी बात करेंगे यहाँ पर।
हम्म,
तो आज के सेशन में हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें तो सोम आरसीसी, यहां पर सोम आरसीसी और किसका दे रखा है आपको, चार सब्जेक्ट का दे रखा है, सोम का, आरसीसी का, स्टील का, मतलब यहां आपको टोटली स्ट्रक्चर वाला पार्ट आपको दे रखा है। मतलब बेसिकली ये चारों सब्जेक्ट है जो स्ट्रक्चर से रिलेटेड है। ये आपके लिए देखो, अगर इसके अंदर हम बात करें आपको पांचों शिफ्ट का वेटेज दिख रहा है। पांचों शिफ्ट में अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा जो वेटेज रहा है वो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का रहा है 11, एक शिफ्ट में देखोगे 15, 10, 13 एंड 10, मतलब लगभग आप देखोगे तो जो सोम का जो आपका वेटेज रहा है वो 10 प्लस मार्क्स का रहा है। साथ ही साथ आप देखोगे यहां पर मोस्ट ऑफ टाइम न्यूमेरिकल्स बहुत पूछे गए हैं आपसे, जैसे 8, नाइन नाइन, अगेन हम बात करेंगे सेवन, फिर एक शिफ्ट में जाके न्यूमेरिकल्स की क्वांटिटी कम कर दी गई। तो इन चीजों का ध्यान रखना है कि आपसे किस पार्ट से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जैसे मैम इसमें हम्म,
सर एक और चीज आप बच्चों को बता दो, ये टी और एन क्या डिनोट कर रहा है जो?
जी मैम, टी जो डिनोट कर रहा है आपका थ्योरी पोर्शन को डिनोट कर रहा है, और साथ ही साथ जो एन है वो आपके न्यूमेरिकल्स को डिनोट कर रहा है।
बिल्कुल।
वो किसको डिनोट कर रहा है? न्यूमेरिकल्स को। तो नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स कितने हैं, नंबर ऑफ थ्योरी क्वेश्चन कितने हैं, वो यहाँ पर डिफाइन किया गया है। तो यहाँ पर देखोगे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में मेजरली मेजरली कैसे क्वेश्चन आए, मेजरली आपके जो क्वेश्चन आए वो न्यूमेरिकल्स पोर्शन से आए हैं। तो आपको जब भी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का रिवीजन करो, जब भी आप उसकी स्टडी करो, तो आपको फॉर्मूलाज पे ज्यादा ध्यान देना है और साथ ही साथ थ्योरी भी देखते हुए जाना है। इसके बाद आरसीसी में बात करें तो आरसीसी में भी न्यूमेरिकल पोर्शन एक शिफ्ट में ज्यादा है। फर्स्ट शिफ्ट की अगर बात करें तो उसमें न्यूमेरिकल पोर्शन ज्यादा है। बाकी सब में अगर हम देखें तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन, थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी किससे रिलेटेड, यहां पर कंक्रीट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, मतलब कंक्रीट का जो पोर्शन है ना उससे रिलेटेड आपको न्यूमेरिकल पोर्शन ज्यादा देखने को मिलेगा। तो मैं यहां लिख देता हूं इसको, वहां लिखा नहीं जा रहा। तो सीटी से रिलेटेड, कंक्रीट से रिलेटेड आपको मेजर पोर्शन आपको इसमें देखने मिल जाएगा। तो यहां पर आरसीसी के अंदर कंक्रीट टेक्नोलॉजी का पोर्शन भी इंक्लूडेड है, मतलब कंक्रीट की प्रॉपर्टीज से रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। फिर अगर स्टील की बात करें तो स्टील में मेजरली आपको जो क्वेश्चन पूछा गया है, मेजरली नहीं ऑलमोस्ट हर बार आपको न्यूमेरिक थ्योरी क्वेश्चन ही पूछा गया। थ्योरी के अंदर भी दो टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थे, that is connection as well as tension member, as well as क्या आ गया यहां पर, टेंशन मेंबर। और टेंशन मेंबर में भी हर स्लाइड में, मतलब हर शिफ्ट में अगर हम बात करें तो यहां पर स्लेंडरनेस रेशियो से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, मतलब स्लेंडरनेस रेशियो आपके लिए इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, ठीक है। अगर यहां पर हम स्ट्रक्चर एनालिसिस की बात करें तो स्ट्रक्चर एनालिसिस हर शिफ्ट में आया, स्ट्रक्चर एनालिसिस, एनालिसिस अलग से मेंशन नहीं था। आपको क्या मेंशन दे रखा था, स्ट्रक्चर एनालिसिस सब्जेक्ट था, उसी में आपके सोम और टॉस का पार्ट था। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो सोम और टॉस का जो पार्ट है वो हर शिफ्ट का अगर मिला ले तो 15 मार्क्स का लगभग जो वेटेज है आपका पेपर का वन सिक्स पार्ट है वो कवर कर रहा है strength of material plus TOS. तो टॉस के अंदर कौन से टॉपिक हो जाएंगे, इनडिटर्मिनेसी से आ गया, इनडिटर्मिनेसी से आपके क्वेश्चन आ गया, फिर आपके ट्रस से रिलेटेड आ जाएगा, यहां पर ट्रस से रिलेटेड आ जाता है। साथ ही साथ जो basic SDM method, slope deflection method, force method और डिस्प्लेसमेंट मेथड में जो डिफरेंस है वो यहां से क्वेश्चन पूछा गया है। तो ओवर, ओवरऑल अगर आप देखोगे ना तो यहां पर सोम और स्ट्रक्चर आपको एक अच्छा वेटेज देके जाते हैं, तो दोनों सब्जेक्ट आप तैयार कर सकते हो। और आरसीसी, आरसीसी और स्टील की भी बात कर ली, ये तो था आपका स्ट्रक्चर वाला पार्ट।
मतलब हम ये ये कह सकते हैं ना सर कि इन दो सब्जेक्ट्स को आप पहले रिवाइज करो, अगर आपने पढ़ लिया है तो थोड़ा ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस कर लो जिनका वेटेज ज़्यादा है।
हाँ हाँ, प्रायोरिटी इन दोनों सब्जेक्ट की ज्यादा स्ट्रक्चर वाले पोर्शन में।
बिल्कुल सर।
जी मैम, इसके बाद सॉइल एनवायरनमेंट बिल्डिंग सर्वे, ये थोड़ा सा आप बताइए।
तो हाँ तो सर बिल्कुल सर, देखिए आप लोगों को पता है अगर हम बिल्डिंग मटेरियल्स की बात करें तो जितने भी आपके मैक्सिमम चाहे स्टेट AE JE का पेपर हो, SSC JE का एग्जाम हो, इसका वेटेज मैक्सिमम एग्जाम्स में ज़्यादा ही रहता है। तो मैं तो ये बोलूँगी अगर आप इन एग्जाम्स पर फोकस कर रहे हो तो इस सब्जेक्ट को अपना एक बेस्ट अच्छे से प्रिपेयर कर लो, क्योंकि हर एक में इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है। तो बिल्डिंग मटेरियल में आप देखो 11 क्वेश्चंस आपको फर्स्ट शिफ्ट में मिले, फिर 12, तो ऑन एन एवरेज अगर आप देखें तो सिक्सटीन क्वेश्चन, 16 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं कि एक ही सब्जेक्ट से जो पूछे जाएंगे। तो इसका मतलब कि आपको एक, अ, गाइडेंस समझ लीजिए, उसके मतलब गाइडेंस ही मानूंगी कि जितने भी स्टेट AE JE, SSC JE, RRB JE जितने भी एग्जाम्स हैं, इस सब्जेक्ट का वेटेज बहुत ज़्यादा रहता है, इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। आगे मैं बात करती हूँ सर्वेइंग सब्जेक्ट की। तो सर्वेइंग सब्जेक्ट के साथ मैं ही डील करती हूँ और इसका वेटेज भी बहुत रहा था। तो अगर मैं देखूंगी यहाँ पर 8 marks, average 8 to 9 marks का हमारा सर्वेइंग सब्जेक्ट के क्वेश्चंस पूछे गए थे। और यहाँ पर मैं देखूँ ना, हमारा न्यूमेरिकल पार्ट में उतना ज़्यादा कंसंट्रेशन नहीं किया गया था, सिंपल क्वेश्चंस आए थे, जैसे कॉन्टूर्स का डायग्राम दे दिया कि ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर कोई न्यूमेरिकल आया भी तो आपको सिंपल पूछा गया था ट्रू बियरिंग, मैग्नेटिक बियरिंग और डिक्लाइनेशन में क्या रिलेशन है, या फिर आप जो बेसिक सी डेफिनेशंस थियोडोलाइट में पढ़ते हो, उसके डिफरेंट ऑपरेशंस पढ़ते हो, तो सर्वेइंग में वहां से क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिले। तो आप देख रहे हो थ्योरेटिकल पार्ट आपका यहाँ पर थोड़ा सा ज्यादा वेटेज रखता है। और अगर न्यूमेरिकल भी है ना तो न्यूमेरिकल बिल्कुल सिंपल सिंपल था, ऐसा नहीं था बहुत बड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग की बात करते हैं, ये अपने आप में एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, तो सर्वेइंग का वेटेज और एनवायरमेंटल का आपको साथ साथ ही सेम सेम देखने को मिल रहा है। टोटल यहाँ पे भी 9 मार्क्स है, 8 टू 9 मार्क्स, तो यहाँ पर एवरेज 10 मार्क्स। और आप यहाँ पर बोल सकते हो कि इस सब्जेक्ट में हमारे एवरेज 8 टू 9 या 9 से 10 नंबर के क्वेश्चंस इस बार एग्जाम में पूछे गए थे। इसमें भी बहुत सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस ही थे, जैसे आपको पता है वाटर सप्लाई पाइप्स है, पाइप्स का मटेरियल पूछ लिया, डिफरेंट वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसका टाइप पूछ लिया, वाटर की क्वालिटी का क्वेश्चन पूछ लिया। तो वो बेसिक क्वेश्चन जो एनवायरनमेंट के बनते हैं वैसे ही सवाल यहाँ से पूछे गए थे। सॉइल मैकेनिक्स की अगर मैं बात करूँ ना, तो अब हमारा जो SSC JE का पेपर होता है उसमें सॉइल मैकेनिक्स का वेटेज भी बढ़ गया है, तो वहां पे भी आपका 9 से 10 मार्क्स का क्वेश्चन सॉइल का पूछा जाने लग गया है। तो सॉइल को भी अगर आप प्रिपेयर कर लेते हो तो ये भी आपका SSC JE के लिए भी प्रिपेयर हो जाएगा और आपके स्टेट के लिए भी प्रिपेयर हो जाएगा। तो कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे कॉमन होते हैं कि आप अगर DDA JE के लिए पढ़ रहे हो तो बाकी के लिए अपने आप तैयार हो जाते हैं। तो इसके लिए भी आपका ऑन एन एवरेज अगर हम देखें 9 मार्क्स, 11 मार्क्स, जो कि बहुत ज्यादा है अपने आप में, तो यहाँ पर भी मतलब अगर हम देखें 9 टू 11 मार्क्स हमें हर शिफ्ट में देखने को मिला। कुछ न्यूमेरिकल्स थे, न्यूमेरिकल कम है as compare to theoretical question, है ना। अब सर बाकी और सब्जेक्ट्स के बारे में बात करते हैं और, अ, कौन से सब्जेक्ट्स रह गए।
जी मैम, तो यहाँ पर अब जो पार्ट है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन का पार्ट दे रखा है, इरिगेशन हाइड्रोलॉजी का पार्ट दे रखा है, ये पहले सिलेबस में मेंशन नहीं था। ट्रांसपोर्टेशन में अगर स्पेसिफाई करें तो ये एक पार्ट हम ये कह सकते हैं कि ये वाला जो पार्ट है ना, कहीं ना कहीं बिल्डिंग मटेरियल में हम पढ़ते हैं, बिल्डिंग मटेरियल में हम इसको पढ़ते हैं। जैसे आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे इसमें एसफॉल्ट से पूछे गए थे, एसफॉल्ट, टार, बिटुमन, इसी से क्वेश्चन आए थे। यही मेजरली टॉपिक थे जहां से इसके क्वेश्चन पूछे गए थे। आप इसको कंसिडर करना चाहते हो तो बिल्डिंग मटेरियल में भी कंसिडर कर सकते हो। बिल्डिंग मटेरियल में करते हो तो हर शिफ्ट में दो नंबर का वेटेज और बढ़ जाएगा, मतलब बिल्डिंग मटेरियल आपके सब्जेक्ट और इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म मतलब अलग से सिलेबस में मेंशन भी नहीं था लास्ट टाइम।
मतलब बिल्डिंग मटेरियल, हाँ, सिलेबस में मेंशन नहीं था, तो पार्ट ये बिल्डिंग मटेरियल में भी कह सकते हैं हम, इसको ट्रांसपोर्टेशन में भी कह सकते हैं, क्योंकि ज्यादा इसको अच्छे से समझ पाना, ज्यादा फील कर पाना वो ट्रांसपोर्टेशन में होता है इसका, इसलिए।
हम्म हम्म बिल्कुल सर।
तो अगर हम बात करें दूसरा इरिगेशन हाइड्रोलॉजी की, अगर बात करें यहाँ पर इरिगेशन हाइड्रोलॉजी सिलेबस में मेंशन नहीं था, बट किसी किसी शिफ्ट में एक एक क्वेश्चन आ गया है, तो ऐसा नहीं है जो पार्ट सिलेबस में मेंशन नहीं है वो नहीं आ सकता है। ये चीज पहले भी बात की थी कि इस पार्ट में भी हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जब भी कोई टॉपिक मेंशन नहीं हो तो उससे बेसिक क्वेश्चन तो जरूर पूछे जा सकते हो, क्योंकि वो भी एक सिविल इंजीनियरिंग का पार्ट है।
मतलब वो ये मान सकते हैं आपने कॉलेज में एक बार सुना होगा तो आप आंसर कर पाओगे उन सब्जेक्ट्स का।
हाँ हाँ, एकदम बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत टफ नहीं पूछा जाता, एकदम बेसिक जो कहीं ना कहीं किसी दूसरे सब्जेक्ट से रिलेट कर जाता है।
कर जाता है।
फिर फ्लूइड मैकेनिक्स, ओसीएफ और हाइड्रोलिक मशीन, इन तीनों के वेटेज की अगर बात करूं तो इन तीनों का वेटेज एवरेज जैसे seven marks, eight marks, eight marks, eight marks and eight marks, मतलब कॉन्स्टेंटली एट मार्क्स का वेटेज रहा है, ठीक है, मतलब वन बाई टेंथ का वेटेज रहा है, इसका जो वेटेज रहा है वन बाई टेंथ का वेटेज रहा है, जिसमें मेजरली आप देखोगे तो थ्योरी क्वेश्चन और किसी किसी शिफ्ट में थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल का जो पार्ट है वो इक्वल भी रखा गया है। जैसे बात करोगे फोर्थ और फिफ्थ शिफ्ट में फोर फोर मार्क्स, इसमें भी फोर फोर मार्क्स। इससे पहले आप देखोगे तो फाइव टू का वेटेज है, सिक्स टू का वेटेज है, अगेन सिक्स टू का। तो यहां पर जब आप देखते हो तो आपको यह ध्यान रखना है कि DDA JE ने अगर हम ऑन एंड एवरेज सारे सब्जेक्ट में बात करें तो उसने कहीं ना कहीं फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट, मतलब मिनिमम हम मान सकते हैं कि फोर्टी परसेंट तो उसने न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे ही पूछे हैं, तो आपको उसके लिए भी रेडी रहना है।
बिल्कुल सर।
ऐसा नहीं है कि मैं न्यूमेरिकल पोर्शन छोड़ जाऊं और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हम्म हम्म
आपकी कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए, आपको कैलकुलेशन स्पीड बढ़ानी है, विदाउट कैलकुलेटर आप कितना फास्ट कर सकते हो, ये इनको थोड़ा सा इस ये और जितना ये लोग प्रैक्टिस करेंगे, जितना ये चीज उस पर काम करेंगे, जितना लिखेंगे, उसी से इनकी ये चीज इंप्रूव होगी।
बिल्कुल सर, वो प्रैक्टिस से ही आएगा और जितना प्रैक्टिस करें। तो इस बार भी अगर ये लोग मतलब आप लोग अगर प्रिपेयर कर रहे हो DDA JE के लिए तो आपने देख लिया कि हाईएस्ट वेटेज क्या थी, बिल्डिंग मटेरियल सर बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, सर्वेइंग एट टू नाइन है, सॉइल मैकेनिक्स एट टू नाइन है, आरसीसी, सोम, ये सब्जेक्ट्स कुछ ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा वेटेज है।
जी मैम, हाँ जी मैम,
ऐसे तो यहाँ भी एट मार्क्स दिख रहे हैं लेकिन पढ़ना बहुत पड़ेगा, एफएम अपने आप इतना बड़ा है, फिर ओसीएफ है।
हाँ, फ्लूइड मैकेनिक्स ओसीएफ का पार्ट हो जाता है, फिर हाइड्रोलिक मशीन पढ़ना।
हाँ।
मैम इसमें एक चीज और भी हो सकती है क्या इस बार, क्योंकि देखो कुछ नया सब्जेक्ट, कुछ सिलेबस अपडेट हुआ है जैसा कि हम बात कर रहे थे, तो इसमें कुछ सब्जेक्ट जिनके वेटेज बहुत ज्यादा था तो उनके वेटेज में कुछ डिफरेंस आ सकता है, पॉसिबिलिटी है बाकी ऐसा भी हो सकता है कुछ जो मेजरली इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है उनका क्या रहने वाला है, उसके बारे में कोई आइडिया?
हम्म। सर हम ये कह सकते हैं, जैसे अभी हम सिलेबस की ही बात कर रहे हैं तो उसी पॉइंट पे आ जाते हैं।
हम्म।
तो सिलेबस में ना इस बार थोड़ा सा अपडेट हुआ है। पिछली बार अगर आप देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग था ही नहीं सिलेबस में, और इस बार वो पूरा सिलेबस ऐड हो गया है, including your geometric design, traffic engineering, पूरा जो आपका ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग है ना वो पूरा सिलेबस में ऐड हो गया। तो अभी हम क्या देख रहे थे कि ट्रांसपोर्टेशन से जीरो या वन मार्क का क्वेश्चन वो भी मटेरियल से आया था। अब जो हम ये वेटेज देख रहे हैं ये इस तरीके से डिवाइड हो जाएगी कि ट्रांसपोर्टेशन का पूरा सिलेबस ऐड हो गया है, तो मतलब उसके भी हम लोगों को यहाँ कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो कुछ सब्जेक्ट्स का वेटेज थोड़ा सा कम जा सकता है जितना अभी हमने यहाँ पर देखा। पर फिर भी सर जनरली बात करें तो मुझे लगता है ये जो बिल्डिंग मटेरियल, आरसीसी हो गया, ये कुछ सब्जेक्ट्स हैं, ये फिर भी बाकी सब्जेक्ट्स के कंपेरिजन में ज्यादा ही पूछे जाते हैं। तो नए सिलेबस में जो एडिशन हुई है, जैसा सर ने यहाँ मेंशन किया, एक तो ट्रांसपोर्टेशन जिसमें हाईवे भी ऐड हो गया है और रेलवे भी ऐड हो गया है।
जी मैम,
इसके अलावा पहले एस्टिमेशन कॉस्टिंग सर मेंशन ही नहीं था ना सिलेबस में, तो ये भी ऐड हो गया, और इरिगेशन हाइड्रोलॉजी का कंप्लीट सिलेबस आ गया है।
बिल, बिल्कुल मेंशन नहीं था। हाँ, कंप्लीट सिलेबस इनका मतलब पूरा पार्ट ऐड कर दिया गया, जैसा SSC JE बाकी और अदर JE एग्जाम्स में, ई एग्जाम्स में होता है, सेम डिटेल सिलेबस ऐड किया गया इनको, कोई पॉइंट बाकी नहीं छोड़ा गया। मतलब अब ये कह सकते हैं अगर आप SSC JE की तैयारी कर रहे हो या किसी और JE एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, वहां पर जितना सिलेबस आपको टेक्निकल का पढ़ना है यहाँ पर भी आपको उतना ही पढ़ना है और सेम पेस में पढ़ना आपको, जैसा वहां पर आपने preparation की है यहाँ पर भी वही आपको अप्लाई करनी है सारी चीजें।
बिल्कुल सर। और सर ये जो हम सिलेबस देख रहे हैं ये तो मुझे लगता है आरसीसी डिजाइन जो था ये तो पहले से सेम ही था, इसमें कोई एडिशन नहीं हुआ है ना।
हम्म। आरसीसी और स्टील में तो कोई, इन दोनों सब्जेक्ट में तो मैम कोई एडिशन नहीं हुआ, जैसे का जैसा है वैसे का वैसा है। जो नए सब्जेक्ट ऐड हुए हैं उन पे हम बात कर लेते हैं।
बिल्कुल सर।
तो मैम इरिगेशन इंजीनियरिंग,
देखो इरिगेशन का सिलेबस अगर आप देखोगे सारे ही मैक्सिमम टॉपिक्स कवर है। बेसिक डेफिनेशंस तो आपको आनी चाहिए, लेकिन प्रेसिपिटेशन हो गया, इवेपोरेशन हो गया, इनफिल्ट्रेशन, फिर क्रॉप्स के बारे में स्टडी, वेयर्स और बैरेज, लेसीज थ्योरी, मतलब एक डिटेल जो सिलेबस सर पढ़ना होता है इरिगेशन के अंडर आता है, वो सारे ही टॉपिक्स हमारे यहाँ पर कवर हुए हैं।
हम्म हाँ, इनको ये वाला, ये वाला यहाँ से देखो इन्होंने हाइड्रोलॉजी मेंशन भी कर रखा है क्लियरली।
हाँ, हाइड्रोलॉजी में ये जो रेन ऑफ,
हाइड्रोलॉजी ऐसा है कि हाइड्रोलॉजी मेंशन है तो आपको हाइड्रोलॉजी पढ़ना है, यहाँ से लेके हाइड्रोलॉजी दिखता बहुत छोटा सा सब्जेक्ट है बट टाइम कंज्यूम ये भी करेगा आपका।
हाँ ये थ्योरेटिकल है और इससे डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं।
हाँ मैम, साथ ही साथ अगर इसमें हम देखें ना तो यहाँ पर वेल फाउंडेशन का भी कुछ पार्ट दे रखा है।
अच्छा।
देखो सेलो एंड डीप वेल्स भी इसमें मेंशन है।
हाँ, वेल्स, वेल्स के बारे में और लेसी थ्योरी, ये सब, ये तो वैसे भी इंपॉर्टेंट है आपके बाकी सब अगर हम एग्जाम्स देखें उसमें भी इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
हाँ। जी मैम,
तो इरिगेशन का तो कंप्लीट सिलेबस नया ऐड हुआ है। तो आपको यही बताना चाह रहे हैं आज के इस सेशन के मीडियम से कि आप अगर DDA JE पर इस बार फोकस्ड हो पिछली बार एग्जाम में कुछ कमी रह गई थी तो इस बार आपको थोड़ा और एडिशन करना पड़ेगा जो आपने तैयारी की थी, क्योंकि एग्जाम का सिलेबस बढ़ गया है। ठीक है, तो सर अगले सब्जेक्ट की बात करते हैं।
जी मैम। ट्रांसपोर्ट इंजीनियरिंग ये तो आपका ही है।
जी बिल्कुल सर, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में देखो हाईवे इंजीनियरिंग तो ऐड हो गया है, हाईवे क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट, आपका geometric design of highway, pavement maintenance भी ऐड हो गया है, और rigid pavement, water bound macadam, flexible pavement, मतलब ट्रांसपोर्टेशन का भी सर मैक्सिमम सिलेबस देखने को मिल रहा है। जैसे ये स्पीड, फ्लो, डेंसिटी, ये इनके बीच का इंटर रिलेशन, ट्रैफिक, तो मतलब ट्रैफिक इंजीनियरिंग भी है। तो ये सिलेबस आपका ऐड हुआ है, अब आपको पूरा ट्रांसपोर्टेशन DDA JE के लिए पढ़कर जाना होगा,
मैम इसमें ही जैसे अगर बात करें तो रेलवे का जो पूरा पार्ट है, रेलवे में इसने सारे टॉपिक मेंशन किए, परमानेंट वे का sleeper, ballast, fixtures, fastening, track geometry, point and crossing भी मेंशन कर दिया, ट्रैक, मतलब इसने रे, रेलवे में कुछ भी नहीं छोड़ा।
तो पूरा ही रेलवे कवर हो गया है। हम्म।
रेलवे में यहाँ से लेके यहाँ तक का रेलवे का सिलेबस है, इसने रेलवे में कुछ भी नहीं छोड़ा। रेलवे का कंप्लीट जो डिटेल जितना आप पढ़ते हो बाकी एग्जाम्स में उतना यहाँ भी आपको पढ़ना है। इसके बाद में हम बात करें एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, ये भी एज इट इज है प्रीवियस सिलेबस की तरह।
हाँ, जैसा पहले सिलेबस था एनवायरनमेंट में भी कोई चेंज नहीं है। और फिर स्ट्रक्चरल एनालिसिस भी पहले भी था वैसे ही है। अभी सर हम एस्टिमेशन कॉस्टिंग की बात करते हैं क्योंकि वो नया ऐड हुआ है।
जी मैम, एस्टिमेशन और कॉस्टिंग की अगर बात करें तो इन्होंने पूरा सिलेबस मेंशन किया। अगर मेजर मेजर टॉपिक की बात करें एस्टिमेशन में, जैसे टाइप ऑफ एस्टिमेशन का भी पूरा पार्ट है, इसके बाद में आपका स्पेसिफिकेशन और यूनिट ऑफ मेजरमेंट का भी पूरा पार्ट दे रखा है, रेट एनालिसिस का भी पार्ट दे रखा है, रोड एस्टिमेट, बिल्डिंग एस्टिमेट से भी आपके क्वेश्चन आ सकते हैं, साथ ही साथ वैल्यूएशन से भी आ सकते हैं, टेंडर एंड कॉन्ट्रैक्ट से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। ये ओवरऑल आपको जो सिलेबस है वो उसका मैंने हेडिंग हेडिंग बता दी है कि ये एस्टिमेशन का पार्ट रहने वाला है। कंप्लीट आपको एस्टिमेशन जो आप SSC JE में पढ़ते हो सेम सिलेबस आपको यहां भी पढ़ना है, मतलब एस्टिमेशन जो आप वहां प्रिपेयर करोगे वो यहां भी काम आ जाएगा आपका।
तो सर मुझे लगता है एक आइडिया स्टूडेंट्स को मिल गया होगा कि पुराना सिलेबस जो था वो तो पढ़ना ही है, ये तीन नए जो एडिशन हुए इनका ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर हाईवे इंजीनियरिंग में रेलवे अलग से नहीं लिखा हुआ है, पर सिलेबस में जाकर पढ़ोगे तो रेलवे भी मेंशन है, वो भी पढ़ना पड़ेगा। तो ये जो तीन सब्जेक्ट्स के बारे में आपके साथ अभी नया बताया, थोड़ा सा इनको भी स्टार्ट कीजिए पढ़ना, है ना।
जी मैम,
और सर बाकी जिनका वेटेज थोड़ा सा ज्यादा रहा था 2022 में, जब आप पढ़ना स्टार्ट करोगे तो उन सब्जेक्ट्स को प्रायोरिटी पर रिवाइज कीजिए, प्रायोरिटी पर उनके क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए जिनसे ज्यादा मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना।
हाँ। जी जी बिल्कुल।
तो सर कुछ आप ऐड करना चाहेंगे लास्ट में?
नहीं मैम, इतना ही कहना चाहूंगा कि सिलेबस में कोई डिफरेंस नहीं आता किसी एग्जाम के। अब सारे सिलेबस लगभग, चाहे डिप्लोमा वाले दे एग्जाम चाहे डिग्री वाले दे, सबका सिलेबस ऑलमोस्ट सेम रहता है।
हम्म।
बहुत थोड़ा बहुत एडिशन और बहुत थोड़ा बहुत सब्ट्रैक्शन होता है। तो आप एक कॉमन सिलेबस को प्रिपेयर कीजिए और उसी के उसी को गो थ्रू, उसी के अकॉर्डिंग ही आप सारे एग्जाम की preparation कीजिए। जब भी किसी एग्जाम की preparation करो तो सबसे पहले जरूरी है उसका सिलेबस के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन होना। और इस वीडियो के मीडियम से हमने यही देने की ट्राई की है कि कुछ क्या नया अपडेट हुआ है, आपको भी इन चीजों का ध्यान रखना है।
और बाकी अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी एग्जाम प्रिपरेशन रिगार्डिंग, चाहे डीडीए रिगार्डिंग, तो आप ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और, और जितने भी एग्जाम्स आते रहेंगे उनके प्रीवियस एनालिसिस हम आपके साथ वीडियोस लेकर आते रहेंगे। तो आज के सेशन को हम यहीं पर एंड करते हैं।
जी, thank you everyone.
Thank you everyone.